स्वागत है आपका मेरे चैनल Sarkari babu में। तो देखो गाइज, मैंने जो क्वेश्चन पेपर का डिटेल एनालिसिस है ना, रियल पेपर जो है उसका क्वेश्चन पेपर यहाँ पे डाल दिया है। रियल पेपर है ये, है ना। और मैंने एनालिसिस इसलिए नहीं डाला कि आप इस वीडियो को देखेंगे, टाइम ख़राब करेंगे उस वीडियो को, है ना, पूरा देखेंगे। इससे बढ़िया तो आप यहाँ पे देखिए किस तरह के क्वेश्चंस पूछे गए हैं, उसको पढ़िए, है ना, और उसी के हिसाब से तैयार कीजिए। अगर आपका पेपर आगे दो यानी कल चार और पाँच तारीख को है, पाँच तारीख वालों को सबसे ज़्यादा फ़ायदा है, चार तारीख वालों को भी फ़ायदा है। कल के पेपर का जो एनालिसिस है वो भी मैं ले आऊँगा। तो यहाँ पे इस पेपर को देख लो आप, इसमें जो करंट अफेयर्स जो पूछे गए हैं ना, वो आपको क्या करने हैं, करंट अफेयर्स कहाँ से पूछे जा रहे हैं। जैसे कि पूछा गया फिक्की का जो चेयरपर्सन है वो कौन है, क्योंकि ये नवंबर में अपॉइंट हुए थे इसलिए क्वेश्चन आया नवंबर इक्कीस का, ठीक है। तो ये करंट अफेयर्स जो है, देखो मैं पहले बताया था आपको, नवंबर दिसंबर तक पेपर सेट था, तो जून से लेके जून से लेके दिसंबर तक की जो करंट है वो तो आपको करनी करनी है, हर हाल में क्वेश्चंस वहीं से आ रहे हैं। अब क्वेश्चंस जो हैं वो स्टेटमेंट टाइप से भी आ रहे हैं, है ना। जैसे कि उसमें दे दिया था कि ये जो हिटलर के जितने भी आपकी मूवमेंट हुई थी, जितने भी वॉर हुए थे, है ना, उसका क्रम पूछ लिया था, हिटलर के क्रम, वॉर का क्रम, है ना। एक जैकोबिन क्लब का क्वेश्चन था, है ना, तो वहाँ पे क्वेश्चंस जो हैं वो क्लब वाले पूछ लिए हैं, है ना। तो ये सब जो क्वेश्चंस हैं, है ना, इस तरह से आपको तैयार करने हैं। करंट अफेयर्स जून से दिसंबर तक की कर लो, है ना। जैसे कि उसमें पूछ लिया हॉकी वर्ल्ड कप जो है वो कौन जीता, है ना, man hockey world cup latest में हुआ था, है ना, कहाँ पे हुआ, कौन जीता, वो क्वेश्चन आया था, है ना। गांधी जी के दांडी मार्च का क्वेश्चन था, टेंथ क्लास की किताब में है, है ना। तो वो सब चीज़ें जो है नॉर्मल आ रही हैं। अच्छा, न्यूमेरिकल्स अच्छे से कर लेना, न्यूमेरिकल क्वेश्चंस बहुत आ रहे हैं, है ना। फिजिक्स में जो बच्चे दे के आए हैं वो बता रहे हैं न्यूमेरिकल क्वेश्चंस बहुत आए हैं, तो उस चीज़ का ध्यान रखना फिजिक्स का, है ना। जो क्वेश्चंस हैं इस पीडीएफ में आपको बहुत अच्छे से कंपाइल करके दे रहा हूँ मैं। वन सिक्सटी सेवन लोग जो है इसको देख चुके हैं, है ना। तो बहुत अच्छे तरीके से कंपाइल करके दिया है कि one upon V plus one upon U, है ना, इक्वल टू ये मिरर फॉर्मूला बनता है वन अपॉन एफ। इस पे क्वेश्चन आया है और जो भी क्वेश्चंस हैं वो बहुत सही तरीके से कंपाइल किए गए हैं, आपको बहुत हेल्प मिलने वाली है, ठीक है। और जो क्या बोलते हैं करंट अफेयर्स आपको पता चल गया, जून से दिसंबर तक के कर लेना, है ना, और न्यूमेरिकल्स कर लेना, है ना। वो V is equal to I R, इस पे क्वेश्चन आ रहे हैं, है ना। Magnetic effect of electric current के ऊपर क्वेश्चन आया, वो दिया ही था, है ना। सोलेनॉइड का क्वेश्चन था उसमें, वो सब चीज़ें आपको यहाँ पे मिल जाएगी। अच्छा, एक चीज़ और, पेपर जो है वो हिंदी लैंग्वेज में है, तो थोड़ा सा आपको एडजस्ट करना पड़ेगा।
ठीक है। हिस्ट्री के क्वेश्चन स्टेटमेंट टाइप से आ रहे हैं, यानी कि वो जो क्वेश्चन है ना वो इस तरह से पूछ रहा है कि एक क्वेश्चन दे के उसके अंदर वो चार से पांच चीज क्वेश्चन का काम कर रहा है वो आपका। जैसे कि अगर एक क्वेश्चन दे दिया कि कौन सी कथन गलत है, तो चार स्टेटमेंट अगर आपको जब तक नहीं पता होंगी तो आप पता नहीं कर पाएंगे कौन सी गलत है। तो क्वेश्चंस का लेवल थोड़ा हार्ड है, तो कट ऑफ जो है वो भी लो जाने वाली है। अगर हम पहले डे की बात करें, पहली शिफ्ट की, तो पहले शिफ्ट की जो पेपर है, मतलब पहले डे का जो पेपर है 28 Feb का, है ना, तो उसके अगर बात करें तो पेपर काफ़ी टफ था, तो यहाँ पे कट ऑफ जो उसके हिसाब से देखी जाए, लेकिन अभी कुछ डिसाइड नहीं कर सकते क्योंकि अभी देखो होगा नॉर्मलाइजेशन, नॉर्मलाइजेशन होगा। अगर आगे के पेपर कैसे आते हैं, अब ये सब उसी पे डिपेंड करेगा कि आगे के पेपर कैसे आ रहे हैं। अगर आगे के पेपर भी हार्ड आए तो उस तरह देखते हुए कट ऑफ ज़्यादा से ज़्यादा सिक्सटी पे लग जाएगी जनरल की, सिक्सटी नंबर पे मार्क्स जो है आपका सिलेक्शन हो जाएगा, प्लस माइनस फाइव है, हो सकता है इससे भी कम। सिक्सटी नंबर पे आपकी कट ऑफ लग जाएगी, इससे ज़्यादा नहीं जाएगी कट ऑफ, क्योंकि क्वेश्चंस काफ़ी हार्ड पूछ रहे हैं ये स्टेटमेंट टाइप से, सिक्सटी नंबर से ज़्यादा कट ऑफ नहीं जाने की, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन भी होना है। नॉर्मलाइजेशन के बाद भी सिक्सटी नंबर, इसमें नंबर बढ़ते ही बढ़ते हैं, मान लो पचास नंबर आ रहे हैं ना, तो उनके भी चांस बन रहे हैं अच्छे खासे, पचास प्लस सिक्सटी तक के आसपास बन जाएंगे, ठीक है। तो अब इसमें आपको करना क्या है, जो लास्ट स्ट्रेटेजी यही है कि आप इस पीडीएफ को पढ़ लो अच्छे से, इसके ऊपर करंट अफेयर्स क्वेश्चंस जो है वो कर लो अच्छे से, करंट अफेयर्स जून से दिसंबर तक के, है ना, और telegram channel को ज्वाइन कर लेना, टेलीग्राम जो चैनल है वहाँ पे आपको सारी डिटेल मिल जाएंगी, ठीक है। तो I hope आपको सारी चीज़ें इसमें क्लियर हो गई होंगी, किस तरह के क्वेश्चंस आ रहे हैं, कट ऑफ कैसे जा रही है। आपको स्मार्टली काम करके जाना है, अगर एक दो क्वेश्चन भी आपने करंट अफेयर्स से खींच लिए ना तो बहुत बड़ी चीज़ हो जाएगी वो। तो ये सब चीज़ों को देख लेना आप, और मैथ्स जो है, मैथ्स में देख लेना, अर्थमेटिक ज़्यादा आ रहा है, अर्थमेटिक कर लो, और आ, क्या बोलते हैं सिलेंडर कोन वगैरह के क्वेश्चंस आ रहे हैं वो सब भी देख लेना, ठीक है। आपको यहाँ पीडीएफ दे दी गई है, है ना, इस telegram channel में जाकर ज्वाइन कर लेना। ओके गाइज, तो नेक्स्ट कल मिलते हैं और उसका एनालिसिस करके मिलते हैं, ताकि आपको चार और पाँच वालों को फ़ायदा हो सके। तो आप वीडियो पर नए हो तो इसको लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you guys.